नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्ग कई बार ऐसा होता है अब पता नहीं चलता हमारे उपर तंत्र क्रियाएं की गई है और जीवन में मुश्कले हैं कि कम ही नहीं हो रही तो ऐसे में सोचने पर विवस होना ही पड़ता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है तो आज हम आपको जादू टोने तंत्र क्रिया अगर किसी ने किया है आपके उपर तो इसके कुछ लक्षन होते हैं अगर ये लक्षन आपसे मैच करता है तो इस तंत्र क्रिया से बाहर कैसे निकले इसके भी आपको रास्ते बताएंगे तो जैसे शकात्मक उर्जा होती है उसी तलए नकात्मक उर्जा भी होती है अगर positivity है तो negativity है देवता है तो असुर भी है उसी तरह इस ब्रह्मान्ड के अंदर दो ही ताकत कारे करती है और वो ताकत जब निगेटिव चीजें बढ़ जाती है तो आपके जीवन में परिसानिया आ जाती है क्योंकि बुरा करने के लिए किसी का लोग दानवों की मदद लेते हैं और ये काफी सकती साली भी होते है हलांकि देपताओं को परिसन करना थोड़ा मुस्किल है पर दानव जल्दी परिसन हो जाते हैं जल्दी इसके परिणाम देने लगते हैं कई बार ऐसा होता है कि आप कोई कारे सिद्ध करना चाहते हैं लेकिन वो कार आपको पूरा नहीं होता तो कैसे आप जानेंगे कि आपके उपर गरहों की पीड़ा है या फिर किसी ने कुछ करवाया है आज हम आपको यही बताएंगे तो चलिए हम लक्षनों से जानेंगे कि आपके उपर काला जादू हुआ है निगेटिव एनरजी किसी ने करवाया है आपके उपर परभाव छोड़ दिया है या फिर आपके उपर किसी तरह का कोई गरहों की पीड़ा है तो सबसे पहले तो जादू टोना होने के लक्षन सबसे पहले मन मस्तिक्स पर असर करते हैं अगर आपके उपर जादू टोना हुआ है तो मांसिक रूप से आप औसांत हो जाएंगे इसका मतलब बार बार बेवज़ा की चीजों में दिमाग जाएगा मन बेचैन रहेगा बेवज़ा उल्जने होंगी आप पूरी तरह से दिमाग का उपयोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि जहां सकात्मा कुर्जा होती है वहां सुकून होता है अगर आपको लगे कि आप बेवज़ा परिसान हैं दिमाग का जैसे कोई कार ही करने में आपको मन नहीं लगता तो इसका मतलब है किसी ने कुछ आपके उपर किया है कई बार तो लोग खाने पीने की बस्तू में मिला कर लोगों को खिला पिला देते हैं और लोगों को एहसास नहीं होता जब मन में उथल पुथल मस्ती है तो समझ में आता है कि कुछ बुरा हुआ है तो दूसरा यह है कि बे बज़ा आपके घर में लड़ाई जगड़े बढ़ जाएंगे आप लोगों में आपस में जितना प्रेम था उतना ही जादा नफरत हो जाएगा इसका भी मतलब हो है कि आपके घर परिवार के खुसियों से किसी को इर्षिया है और आपके उपर लोग छिए बार बार आपके घर में आ रहा है अशदी का मतलब है वह अंदर पक्षी मराओ मिलता है तो आप कोई खास जगा आपकोर मिल रहा है को पक्षि है महने दो मेहने में मिल जाए तो इसका मतलब आपके ऊपर किसी ने प्रशेंड टोना टोटका करवाके रख यह जादू टोना हुने पर वेक्ति खुद को कटा कटा महसूस करता है दुनियादारी से यूशे लोगों को मतलब नहीं होता सांत रहता है अपने बाते करेगा अपने रोएगा अपने से बूलेगा पता ही नहीं चलेगा वो किस खयाल में खोया है मन की बेचैनी उसे बार-बार मारती है तो ऐसा लक्षन भी बताता है कि आपके उपर जादू टोना किया है अगर आपके घर परिवार भी कोई ऐसा बेखती ऐसा कर रहा है तो समझ ले उसके उपर किसी ने कुछ किया है कुछ खिला दिया है चाय, कौफी, पानी के सारे ही सही पर खिला दिया है अगर आपको एहसास हो कि आपके पीछे कोई है इसका मतलब भी यही होता है कि सच में कोई होता है बले आपको ना दिखे आपको खाना खा रहे हैं आपको लग रहा है जैसे आपके आसपास कोई बैटके खा रहा है आपको दीख नहीं रहा है लेकिन आपको ऐसा हिसास होता है कोई है इसका मतलब है कुछ न कुछ है ऐसी नेगेटिव एनरजी जो आपके पास है आपके लिए ये सही नहीं है कुछ लोग रात में सपने में देखते हैं कि कोई आपको बुला रहा है ये भी सही नहीं माना जाता है क्योंकि इसका मतलब है कि प्रचंड तंत्र क्रिया आपके उपर हुई है तो ऐसे में आपको तुरंथ इन चीजों से बाहर निकलने के लिए पुजापाट घर में करवाना चाहिए किसी खास हिस्से में सर में हमेशा दर्द रहे या कोई सरीर में दर्द रहे तो इसका मतलब भी होता है कि किसी ने किसी कुछ आपके उपर किया है सरीर के कुछ खास हिस्से के नीचे पेतों में दर्ण हो डॉक्टर के पास जाने से भी आपको इसका अलाज ना मिले खासकर नाभी के नीचे दर्द हो ना तो यह प्रॉब्लम पोपता आपके ओऌपर तंत्र क्रिया कर वा दिया है आपका पेट के पेट में जब्दर्दोने लगता है है कि घर्मे रखी वी चीज है आपको एक जगह संतान प्राप्ति नहीं होना यह सब जादू टोने का असर होता है लाग कमा लो लाग बचत कर लो पर पैसे नहीं बचेंगे दवाईयों में खर्च इधा उधर खर्च तो इसका भी मतलब है कि आपने आपके ऊपर किसी ने तंत्र मंत्र से आपके जीवन की जो आपका एक तर में बार बार परिसानिया आती है अगर आप रात में सपने दराबने देखते हैं तो इसका मतलब होता है किसी ने जादू टोना आपको आपके ऊपर किया है तो इन तंत्र मंत्र क्रियाओं से बाहर निकलने के लिए खास प्रियोग हम बताएंगे जिसका कोई काट नहीं कि उपर किसी ने किया है वो समाप्त हो जाएगा तो यह तो समाने लक्षन है लेकिन जैसे कई बार हमने का कि कुछ आपको लगे है कि किसी ने आपको आवास दिया पर कोई होता नहीं है इसलिए कहा जाता है कि दिन हो या रात किसी के भी एक बार बुलाने से जवाब नहीं तो भी इसका मतलब है आपके घर में कुछ न कुछ गरवर तो है यहां पर बहुत ज़्यादा परिसानी होती है क्योंकि ऐसे में आपको तुरंथ इसकी सांती करानी चाहिए अगर आपका नौकरी छूट किया है बिजनस ना चले तो पूरी तरह से आपके वेबसाइट को लोगों ने बान दिया ऐसा समझना चाहिए कई बार तो पडोसी भी ऐसा करते हैं आप जॉब करते हैं आपके साथ काम करने वाले लोग भी करते हैं इस तरह की चीजे होती है अगर आपके बिमारी डॉक्टर को समझ में ना आए शरीर सूखने लगे तो इसका मतलब भी यही होता है कि तांत्रिक क्रिया लोगों ने कराए इसे में तांत्रिक इलाज किये जाते हैं अब कई बार लोगों को पता नहीं चलता लोग सोचते हैं कुछ बिमारी है पर ये बिमारी नहीं होती पिचास की बात होती है क्योंकि सरीर पर इसका असर पढ़ता जाता है प्रान नहीं निकलता लेकिन सरीर को बेजान कर देता है आपको रात में सोते हैं आपको लगता है आपको सिफ एहसास होता है पर ऐसा होता नहीं आप प्रियास करें लेकिन कोई लगता है आपको बार-बार जैसे गला दबा रहा है यह सभी चीजें अनुहब हो तो इसका तुरंत आप तांत्रे के पास इलाज करा लें सरीर में चुहन का एहसास चलन का एहसास होना भी दुस्मन पुतला मारन प्रयोग करता है तो ऐसा महसूस होता है पैरों के अंदर जैसे कील चूब रहा है अगर आपको जरासा भी ऐसा हैसा होता है तुरंट आप इसका भी आप को पाई करना चाहिए क्योंकि घर में जब काली ताकतों का साया आता है तो बीमारियां परिसानियां हर तरह से बेक्ती को तबाह कर देता है आपके घर में लगा तुलसी का पौधा बार बार सुख रहा है आप बार बार लगा रहे हैं बार बार सुख रहा है तुरंट सांती करवाएं क्योंकि ये जादू टोना का ही लक् पीडित है, यानि मन में हमेसा निगेटिव खयाल आते हैं, आप बे बज़ा की उल्जुनों में फसे हैं, आपको लगता है कि घर से बाहर निकल जाए, कहीं भाग जाए, मन की सांतिक हो गई है, तो इसका भी मतलब होता है कि घर पर किसी ने कुछ करवा दिया है, कोई गयब हो रहे हैं आपके बार बार, तो लोग तंद क्रियाय करने के लिए भी ऐसा करते हैं, तो ये तो लक्षन है, आपके उपर कोई भी लक्षन अगर अपलाए हो, तो आपको एक प्रियोग करना चाहिए, इन तमाम प्रिशानियों से बचने के लिए, आप ये प्रियोग का होगा कटा-फटा हुआ छेद वाला पत्ता मत लीजियेगा जितना ज़्यादा अच्छा उतना अच्छा अब पत्ते को लेयी डंठल नहीं तोड़ना रात में सोने के पहले इस पान के पत्ते पर सर्सों का तेल एक बुंद आगे पीछे लगा लें यानि पान के पत्ते के स माथे के पास आसपास कोई टेवल बेगे रखे साहरे भी ये पत्ता रख सकते हैं जो पान का पत्ता है आप लोग सभी एक जगा सोते हैं पूरे घर के लोग फिर भी आप ये परियोग कर सकते हैं एक ही जगा रखे एक ही पान का पत्ता रखना है अब इस पत्ते को अगले दि करना है हर बार नया पत्ता होगा फिर देखिए चमतकार अगर आपको जानकारी अच्छी लगे वीडियो पसंद है तब लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही कमेंट में हरहर महादेव लिखना मत भूलिएगा क्योंकि सबसे उपर है तो हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हरहर महादेव जरूर लिखे है धन्यवाद